नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. दोस्तों, आज राहुल गांधी जी जो कि congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका जन्म दिवस है और उनके जन्म दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके उनको बधाई दी है। साथ ही साथ उनके स्वस्थ और लंबे उम्र की कामना भी की। आपको बता दें कि राहुल गांधी जी का 49वां जन्मदिन वे इस समय मना रहे हैं। उनके जन्मदिन पर कई मंत्रियों ने उनको बधाई देते हुए ट्वीट किया। आज के दिन यानी 19 जून को बुधवार को उनका जन्मदिन है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें ट्वीट किया कि आप सदा खुश रहें और जन्मदिन की आपको बहुत बारी शुभकामनाएं। राहुल गांधी जी का अच्छा स्वास्थ्य हो और वे दीर्घायु बने रहें। खैर, ये नरेंद्र मोदी जी का ट्वीट था जो कि सबके लिए होता है। हालांकि लोकसभा चुनाव के दौरान दोनों नेताओं के बीच में तीखी बयानबाजी देखने को मिली थी। राहुल गांधी जी ने नरेंद्र मोदी जी के बारे में न जाने कैसे कैसे तंज कसे, तो वहीं दूसरी ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी राहुल गांधी के बारे में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी। खैर, ये होता है राजनीतिक मुद्दों और चुनाव में इस तरह का राजनीतिक बयानबाजी होती रहती है। लेकिन भाई, जहां भी राहुल गांधी जाते हैं वहां पर जोक हो ही जाता है। आज उनके जन्मदिन पर एक मंत्री महोदय ने ऐसा जोक मारा कि पूरा सदन हंसने लगा। इतना नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी ठहाके लगाकर हंसे और राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी के चेहरे पर भी खूब स्माइल थी। खैर, ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। आइए देखते हैं इस खास रिपोर्ट में।
Happy birthday. Thank you, thank you. Happy birthday sir. ले ले। Thank you. Happy birthday.
Rahul ji का बर्थडे आज है, राहुल जी का बर्थडे आज है, कल है क्या? हाँ तो ठीक है। नहीं, हाँ नहीं, हाँ हाँ, तो मतलब राहुल जी को भी मतलब वो हमारे मित्र है और मतलब आपको वहां बैठने का मौका मिला, इसीलिए मैं आपको हार्दिक बधाई देता हूँ।
पूछो ना,
आपने बहुत कोशिश की, मतलब लोकतंत्र में होता है कि भाई लोकतंत्र में तो जो लोग चाहते हैं उनकी सत्ता आती है। आपकी satta बहुत साल तक रही, जब आपकी satta थी तब मैं आपके साथ था, लेकिन और चुनाव के पहले मुझे लोग congress के बोल रहे थे कि भाई इधर आओ इधर आओ, लेकिन मैं बोला उधर जाकर मैं क्या करूं।
उनसे पूछ के
मैंने हवा का रुख देखा था कि हवा नरेंद्र मोदी जी की तरफ जा रही है और इसीलिए ठीक है, तो लोकतंत्र में होता है, मतलब आप लोगों ने भी कोशिश की, मोदी साहब ने कोशिश की, हमने भी कोशिश की और लोगों ने जो मैंडेट दिया है उसको मानकर मैं अपोजिशन को भी निवेदन करना चाहता हूं कि बिल पास करने के लिए, देश को चलाने के लिए, कानून बनाने के लिए आपकी आवश्यकता है। और नरेंद्र मोदी जी ने बताया है कि भाई जो भी छोटा दल हो, कोई भी हो, हम सबका तो सुनेंगे, सबको न्याय देने का काम करेंगे, सभी राज्यों को न्याय देने का काम करेंगे। इसीलिए हमारी सरकार 5 साल तक चलेगी, 5 साल होने के बाद और 5 साल चलेगी और बाद में 5 साल चलती रहेगी। मतलब हम इतना अच्छा काम करते रहेंगे, हम अच्छा काम करते रहेंगे तो हमारी सरकार आती रहेगी। हम अच्छा काम नहीं करेंगे तो तुम आ जाओ तुम आ जाओ, लेकिन हम तुमको जल्दी नहीं आने देंगे। इसीलिए ठीक बात है, मैं सबको हार्दिक बधाई देता हूँ, आपको मैं हार्दिक बधाई देता हूँ। और आप जैसा एक अनुभवी आदमी है, आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन मैं आपको हंसाऊंगा। तो फिर एक बार आपको मैं धन्यवाद देता हूं। आप हाउस को अच्छी तरह चलाए और कभी कभी मुझे भी बोलने का मौका दीजिए। जय भीम, जय भारत। राहुल जी का बर्थडे आज है, राहुल जी का बर्थडे आज है, कल है क्या? हाँ तो ठीक है, नहीं हाँ नहीं हाँ हाँ, तो मतलब राहुल जी को भी मतलब वो हमारे मित्र है और मतलब आपको वहां बैठने का मौका मिला, इसीलिए मैं आपको हार्दिक बधाई देता हूँ।
पूछो ना,
आपने बहुत कोशिश की, मतलब लोकतंत्र में होता है कि भाई लोकतंत्र में तो जो लोग चाहते हैं उनकी सत्ता आती है। आपकी satta बहुत साल तक रही, जब आपकी satta थी तब मैं आपके साथ था,
उनसे पूछ के।
लेकिन और चुनाव के पहले मुझे लोग congress के बोल रहे थे कि भाई इधर आओ इधर आओ, लेकिन मैं बोला उधर जाकर मैं क्या करूं। मैंने हवा का रुख देखा था कि हवा नरेंद्र मोदी जी की तरफ जा रही है और इसीलिए ठीक है, तो लोकतंत्र में होता है, मतलब आप लोगों ने भी कोशिश की, मोदी साहब ने कोशिश की, हमने भी कोशिश की और लोगों ने जो मैंडेट दिया है उसको मानकर मैं अपोजिशन को भी निवेदन करना चाहता हूं कि बिल पास करने के लिए, देश को चलाने के लिए, कानून बनाने के लिए आपकी आवश्यकता है। और नरेंद्र मोदी जी ने बताया है कि भाई जो भी छोटा दल हो, कोई भी हो, हम सबका तो सुनेंगे, सबको न्याय देने का काम करेंगे, सभी राज्यों को न्याय देने का काम करेंगे। इसीलिए हमारी सरकार 5 साल तक चलेगी, 5 साल होने के बाद और 5 साल चलेगी और बाद में 5 साल चलती रहेगी। मतलब हम इतना अच्छा काम करते रहेंगे, हम अच्छा काम करते रहेंगे तो हमारी सरकार आती रहेगी। हम अच्छा काम नहीं करेंगे तो तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, लेकिन हम तुमको जल्दी नहीं आने देंगे। इसीलिए ठीक बात है, मैं सबको हार्दिक बधाई देता हूं, आपको मैं हार्दिक बधाई देता हूं। और आप जैसा एक अनुभवी आदमी है, आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन आप ज्यादा हंसते नहीं है, लेकिन मैं आपको हंसाऊंगा। तो फिर एक बार आपको मैं धन्यवाद देता हूं। आप हाउस को अच्छी तरह चलाए और कभी कभी मुझे भी बोलने का मौका दीजिए। जय भीम, जय भारत।